आप सबको नमस्कार। बड़ा चिंतनीय विषय है कि नित्य प्रतिदिन कोरोना केस बढ़ रहे हैं। आप सब प्रैक्टिशनर हैं, बड़ी सावधानी से अपने चिकित्सा कार्य को अंजाम दीजिएगा। प्रत्येक शहर में इनकी बढ़ोतरी हो रही है, इसलिए मेरा आप सबसे आग्रह है कि जो निर्धारित गवर्नमेंट के द्वारा मापदंड है उनका सब लोग पालन करें। ईश्वर करे किसी को भी कोरोना न हो। आज जैसा कि आपको पता ही है, आज हम खालित्य और पालित्य के बारे में चर्चा करेंगे। उसके पहले कुछ जिज्ञासाएं हैं, उनको समझने का प्रयास करेंगे। डॉक्टर काजल शर्मा काजल शर्मा जी ने ओसीडी के ट्रीटमेंट के बारे में पूछा है। ओसीडी का तात्पर्य है obsessive compulsive disorder. Obsessive compulsive disorder यह मानसिक बीमारी है, मेंटल डिसऑर्डर है। इसमें ऐसे रोगी जो ओएसडी से ग्रसित हैं, उनमें जो थॉट्स होते हैं और बिहेवियर उनका पेशेंट का होता है वो अनकंट्रोलेबल होता है। इसी को ऑब्सेशन भी कहते हैं, अनकंट्रोलेबल रीऑकरिंग थॉट्स और अनकंट्रोलेबल रीऑकरिंग बिहेवियर को कंपल्सन कहते हैं। ऐसा रोगी बार बार चीज़ों को चेक करता है, शंका से वो ग्रसित रहता है, बार बार मलमूत्र त्याग करने के लिए जाता है, एंग्जाइटी उसमें बहुत अधिक मात्रा में हो जाती है और ऐसा रोगी सुसाइडल टेंडेंसी का भी हो जाता है। कहने का तात्पर्य है इसमें मेंटल कंडीशन रोगी की ठीक नहीं रहती। इसलिए सबसे पहले जैसे अपस्मार के लाइन ऑफ ट्रीटमेंट में चरक ने कहा है, तैरावृतानाम हृसोसो मनसाम संप्रबोधनम तीक्ष्ण यादो भिषक कुर्याद कर्म भी भवनाद भी, तीक्ष्ण कर्म करना चाहिए।
रोगी यदि बलवान है, दोष बहुदोष की अवस्था है, तो निश्चित रूप से ऐसे रोगी को आप वमन और विरेचन कराएं। वमन विरेचन कराने के बाद जो इसकी मुख्य चिकित्सा है वह है शिरः तर्पण और नस्य कर्म। शिरः तर्पण में जैसे मैंने कई बार बताया चार विधियां हैं, अभ्यंग सेक पिचवाह वस्तिस्य चतुर्विधम। आप ऐसे रोगी में पिचु धारण या शिरोधारा ग्यारह ग्यारह दिन के दो तीन कोर्स पेशेंट में करें। इसके बाद नस्य कर्म। नस्य कर्म इसमें अवपीड़न नस्य और स्नेह नस्य, जैसा मैंने आपको कई बार बताया है कि दो दिन स्नेह नस्य और तीसरे दिन शोधन नस्य। शोधन नस्य के लिए अपामार्ग और पिपली, अपामार्ग और पिपली दोनों को बराबर बराबर मात्रा में चूर्ण बना लें। एक दिन पहले दो चम्मच पानी में भिगो के रख दें कल्क के रूप में, और जिस दिन नस्य देना है उस दिन प्रातः मसल करे उसको छान लें। यह उपीड़न नस्य हुआ। इसकी मात्रा है छः से आठ बूंद। तो दो दिन स्नेह नस्य अणुतैल का या इंद्रियवर्धक तैल चार चार बूंद, और प्रत्येक तीसरे दिन अवपीड़न नस्य पेशेंट को दें। ऐसे कम से कम इक्कीस दिन तक ये प्रयोग करें। इसके अलावा मस्तिष्क, ये भी मैं कई बार आपको बता चुका हूँ, मस्तिष्क का प्रयोग भी बहुत श्रेष्ठ है। इसमें आमल की आधा किलो ले लीजिए, तक्र में इसको पका लीजिए, फिर इसका कल्क बना करके सिराह प्रदेश में लेपन करना है। बाल छोटे करा लें या बिल्कुल मुंडन करा लें और फिर लगाएं। एक अंगुल मोटा लेप लगाना है। धारण काल है इसका एक घंटे। ये सब चिकित्सा करने से पेशेंट में एंग्जाइटी और जो मेंटल Health है वो कंट्रोल हो जाएगी। इसके बाद आवश्यकता पड़ने पर वस्ती का भी प्रयोग कर सकते हैं। वस्ती के लिए शोधन वस्ती, एरंड मूलादि वस्ती, अनुवासन के रूप में सहचर तैल या दशमूल तैल का प्रयोग थर्टी एम एल की मात्रा में आप कर सकते हैं। इसके अलावा इसमें मेद रसायन ड्रग्स, मेद रसायन जो चरक की योग मैंने कई बार आपको चर्चा में बताया है, मंडूक पर्णी, शंखपुष्पी, गिलोय और मुलहठी, इनका काढ़ा पेशेंट को दिन में दो बार सेवन कराएं लगातार। ब्राह्मी अवलेह पाँच ग्राम दिन में दो बार, आमल की रसायन, ब्राह्मी बटी, इन सब का प्रयोग रोगी में कर सकते हैं। इससे निश्चित रूप से रोगी को आराम प्राप्त होगा। औषधि में स्मृति सागर रस 125 मिलीग्राम, योगेंद्र रस 60 मिलीग्राम, प्रवाल पिष्टी 250 मिलीग्राम, ऐसी एक मात्रा है ये। सुबह शाम ब्राह्मी हवले के साथ इसका सेवन कराएं। डॉक्टर विजय सैनी, इन्होंने पोस्ट नेज़ल ड्रिप और स्नीजिंग की चिकित्सा जाननी चाहिए। ये लक्षण अधिकतर एलर्जिक होते हैं, किसी न किसी कारण से एलर्जी होती है और जिसकी वजह से पोस्ट नेज़ल ड्रिप, नासास्राव और छींक आना प्रारंभ हो जाती है। ऐसा व्यक्ति व्याधि क्षमत्व भी उस व्यक्ति में कम होता है, ऐसा समझा जाना चाहिए, क्योंकि एलर्जी का डायरेक्ट कोई ट्रीटमेंट नहीं है, हमें व्याधि क्षमत्व बढ़ाने वाली ट्रीटमेंट करना है। चूँकि एक कफज व्याधि है, निश्चित रूप से इसमें प्रतिश्याय चकासे चा हिक्का श्वास लाघवे कर्णमन्या सरहसुले स्वरभेदे ग्रहे, ऐसे पेशेंट में वमन कराएं, संभव हो तो विरेचन भी कराएं और उसके बाद व्याधि क्षमत्व वाली चीज़ें इसमें पेशेंट में दें, जैसे सिद्ध मकरध्वज, स्वर्ण बसंत मालती रस, महालक्ष्मी विलास रस, सिद्ध मकरध्वज 60 मिलीग्राम, स्वर्ण बसंत माली 60 मिलीग्राम और महालक्ष्मी विलास रस 60 मिलीग्राम। यह एक मात्रा है। ऐसे ही दिन में 2 या 3 मात्राएं च्यवनप्राश के साथ देवें। इसके अलावा हरिद्राखंड 5 ग्राम सुबह, 5 ग्राम शाम को, और एक्स्ट्रा इम्यून टैबलेट ये चरक की आती है, 2 गोली सुबह, 2 गोली शाम को। शक्तिवर्धक ट्रीटमेंट इसमें देना बहुत आवश्यक है। इसके बाद 21 दिन का नस्य कर्म कराइए, नस्य कर्म कोर्स। इसमें स्नेह नस्य के रूप में षडबिंदु तैल 4-4 बूंद दोनों नासा में, और प्रत्येक तीसरे दिन अवपीड़न नस्य। अवपीड़न नस्य में इसमें सबसे बढ़िया चक्रदत्त का योग है, जो मैं बताता रहता हूँ आपको। शिग्रु, वचा और विडंग, इनको बराबर बराबर मात्रा में लेकर बारीक चूर्ण बना लीजिए और जिस दिन नस्य करना है उसके एक दिन पहले 2 चम्मच लेके भिगो के रख दीजिए पानी में। प्रातःकाल मसलिए, छानिए और इसकी 6 से 8 बूंद की मात्रा होती है। ऐसा 21 दिन तक ये नस्य कर्म कराएं, इससे बहुत ही अधिक आपको लाभ प्राप्त होगा। प्रथम 2 दिन स्नेह नस्य अणुतैल से या षडबिंदु तैल से, और प्रत्येक तीसरे दिन अवपीड़न नस्य शिग्रु वचा विडंग का कराएं, तो आपको निश्चित रूप से लाभ प्राप्त होगा।
रीना शर्मा कौशिक जी ने सर्वाइकल PIVD और लंबोसेक्रल PIVD, PIVD का मतलब होता है प्रोलैप्स इंटरवर्टिब्रल डिस्क। वास्तव में कभी-कभी एक साथ पेशेंट को दोनों प्रकार के तकलीफ हो सकते हैं। सर्वाइकल PIVD हो सकता है, लंबोसेक्रल PIVD हो सकता है, या अलग-अलग भी हो सकता है। इसमें निश्चित रूप से वर्टिब्रा हल्की फुल्की प्रोलेप्स होती है, तो बाह्य अभ्यंग और स्वेदन करके धीरे-धीरे अपने स्थान में लाने का प्रयास करें। इसके अलावा ग्रीवाबस्ती, लॉन्गिट्यूडनल उड़द दाल के आटे का टैंक बनाया जाता है दो अंगुल ऊंचा, और इसमें सुखोष्ण तैल, दशमूल तैल या अश्वगंधा बला तैल या महामास तैल एक अंगुल तक इस टैंक में भरा जाता है। उसी प्रकार कटिबस्ती, लंबोसेक्रल रीजन में कटिबस्ती लगाएं। इसमें भी दो अंगुल का एक घेरा टैंक जो बनाते हैं उड़द दाल के आटे का, और मेडिकेटेड ऑयल जैसे महामास तैल, दशमूल तैल, सहचर तैल, इतना उसे भरते हैं कम से कम एक, एक अंगुल ऊंचा, और उसको थोड़ा थोड़ा निकाल के पुनः पुनः गर्म करते रहते हैं। संभव हो तो एक साथ दोनों को लगा लें। अगर दो, दोनों लंबोसेक्रल की बीमारी भी है और सर्वाइकल की भी है तो दोनों एक साथ इनका आप कटिबस्ती लगा सकते हैं। और कटिबस्ती फॉलोड बाय पत्रपिंड श्वेत, क्योंकि कटिबस्ती के द्वारा स्नेह का अवचूषण होता है तो जॉइंट्स ढीले होते हैं थोड़ा से, और जो ऑस्टियोफाइट्स बढ़े हुए होते हैं उनको पत्रपिंड श्वेत अलग करता है। तो पत्रपिंड श्वेत चूँकि ये ऑस्टियो प्रकार का है, ये इसमें कोई स्वेलिंग या आमवात का अनुबंध नहीं है, इसलिए इसमें एरंड, निर्गुंडी और शिग्रु पत्र इनका विधिवत पोटली बनाएं। इनको अच्छा बारीक काट करके और दशमूल तेल में छौंक देवें। उसमें नींबू के बारीक टुकड़े, अजवाइन, लहसुन, मेथी आदि डाल करके और थोड़ा से भूरा, इसका नारियल का भूरा डाल के अच्छी तरह उसको पकाएं, जैसे हम खाने के लिए पालक या मेथी बनाते हैं वैसा। फिर उसकी दो पोटली बना लें और इससे सिकाई की जाती है। यह है पत्रपिंड श्वेत। इससे निश्चित रूप से रोगी को आराम प्राप्त होगा।
साथ ही साथ इसमें एरंड मूलादि बस्ती और सहचर तेल की बस्ती, एरंड मूलादि ये शोधन बस्ती है। सेक्रल प्लेक्सस में जब दबाव बढ़ता है कॉन्स्टिपेशन के कारण तो भी तकलीफ हो सकती है। एरंड मूलादि बस्ती और सहचर ऐसी चौदह दिन सोलह दिन का कोर्स कालबस्ती के रूप में आप दे दें। पहले अनुवासन दें, फिर आस्थापन अनुवासन क्रमशः लास्ट में अनुवासन तीन। इसके अलावा दवाइयों में आम वातारी रस, एकांग वीर रस, बृहदवात चिंतामणि। आम वातारी रस 250, बृहदवात चिंतामणि 60 मिलीग्राम और एकांग वीर 125 मिलीग्राम। ऐसे दिन में दो या तीन मात्रा दें शहद के साथ। टैबलेट्स में सिंहनाद गुग्गुलु और महायोगराज गुग्गुलु। आवश्यकता पड़ने पर विरेचन भी कराएं। विरेचन से भी मृदु शोधन, वातव व्याधियों में मृदु शोधन करने का उल्लेख है, तो इसमें एरन तैल से आप मृदु शोधन कर सकते हैं। एरन तैल लगभग थर्टी एम एल ले लें और फिफ्टी एम एल गोदुग्ध प्रातःकाल खाली पेट दें तो इससे बढ़िया विरेचन हो जाएगा। इसमें आभ्यंतर स्नेहपान देने की भी आवश्यकता नहीं है। इस कार्यक्रम को निरंतर रेखा वर्मा जी, अतिथि त्रिपाठी, भानुप्रिया बहुत ही लर्नेड पर्सनालिटी हैं, झांसी में आजकल सर्विस करती हैं। आनंद सराफ मेरे अच्छे मित्र हैं, उज्जैन के हैं और बहुत अच्छे प्रैक्टिशनर हैं। काजल शर्मा, जैसा कि उन्होंने पूछा था ओ एस ओ सी डी के बारे में, मैंने आपको जानकारी दी। इसके अलावा डॉक्टर वेद पारिक, राज अग्रवाल, अरुण बाघेला और बहुत वरिष्ठ चिकित्सक, सम्माननीय चिकित्सक हैं महेंद्र चौधरी जी, बॉम्बे में रहते हैं। संध्या पांडे पंचकर्म का हॉस्पिटल चलाती हैं, बहुत बढ़िया। सायराम पुट्टूर, वर्षा शर्मा, अर्चना वर्मा, रेखा वर्मा और मेरे अत्यंत प्रिय मित्र डॉक्टर एस एन पांडे जी, ये सब इस कार्यक्रम को देख रहे हैं, सुन रहे हैं। आप सबको बहुत बहुत हार्दिक धन्यवाद। इसी प्रकार आप जुड़े रहें तो निरंतरता इस व्याख्यान की चलती रहेगी। अब आदि अब आइए इंद्रलुप्त, खालित और पालित, इनके बारे में चर्चा करते हैं। बहुत ही बड़ी समस्या है आज के ज़माने में, और आजकल इतना टेंशन, इतना भागा भागी है, इतना पारिवारिक टेंशन, आर्थिक टेंशन, आजकल कोरोना कोरोना का चिंतन, जो सक्षम लोग हैं वो तो आराम से जीवन बिता रहे हैं, जो नित्य प्रति कमाते हैं उनकी बड़ी तकलीफ है। तो ऐसे चिंताग्रस्त रोगियों को खालित पालित और इंद्रलुप्त जैसी बीमारियां हो जाती हैं। आइए कुछ प्रयास करते हैं कि इनको हम कैसे ट्रीट करें। मैं यहाँ डॉक्टर राजेश सक्सेना की तारीफ़ करना चाहूँगा, नैनीताल के आसपास कहीं प्रैक्टिस करते हैं। उन्होंने एक यूट्यूब बनाया है जो यहाँ पर हम चर्चा करते हैं, कुछ चिकित्सा बताते हैं। उन्होंने बड़े अच्छे ढंग से उसका प्रस्तुतिकरण किया है। मैं चाहूँगा जो खालित पालित से संबंधित जो मैं योग बता रहा हूँ उनको भी आप तैयार करें और पेशेंट की सेवा में उसको प्रस्तुत करें और साथ ही सारे अपने जो चिकित्सक भाई हैं उनको भी उससे परिचित कराएं। इंद्रलुप्त को ही एक्चुअली खालित्य कहते हैं। वाग्भट्ट के अनुसार बालों के अचानक गिरने को इंद्रलुप्त कहते हैं। इंद्रलुप्त में विशेषता ये है कि पुनः उनकी उत्पत्ति नहीं होती है। बाल गिरने के पश्चात पुनः नहीं उगते हैं। आचार्य कार्तिक ने दाढ़ी मूछ के बालों को गिरने को इंद्रलुप्त कहा है और सिर के बालों को गिरने को खालित्य कहा है। और अगर पूरे शरीर से बालों बाल गिर जाएं तो उसको रुज्या कहते हैं। ये जानकारी के लिए मैं आपको बता रहा हूं। इनके निदान और संप्राप्ति, विभिन्न प्रकार के दोष प्रकोपक निदान, विरुद्ध आहार का सेवन, आजकल फास्ट फूड जंक जंक फूड का सेवन, इनके करने से वात दोष के साथ पित्त दोष मिलकर बालों को गिरा देते हैं एवं रक्त के साथ मिलाकर कफ दोष रोम छिद्रों को बंद कर जिसमें बाल उत्पन्न जिससे बाल उत्पन्न ही नहीं होते हैं, इसे ही इंद्रलुप्त कहा जाता है। कारणों में जो अहित आहार विहार, विरुद्ध आहार विहार का सेवन करता है, विस्मासन करता है, अजीर्ण अवस्था में भी भोजन करता है, समय पर भोजन नहीं करता, जिसकी लाइफ स्टाइल बिल्कुल डिस्टर्ब है, उन लोगों को ये व्याधि ज़्यादा होती है। Alopecia means loss of hair in areas where ordinary hair would, would be found. Generally, it, it uh, means loss of terminal hair on the scale, on the scalp.
रीजनिंग बताई गई है। यदि हम आधुनिक शास्त्रों को देखें तो it may be due to hereditary, emotional and stress, endocrine upset, auto immune disorders, इनके कारण खालित्य पालित्य, खासतौर से खालित्य की उत्पत्ति होती है। इनके टाइप्स का विचार करें तो आधुनिक चिकित्सा के आधार पर एलोपेशिया ओरेटा, इसका मतलब होता है it is a patching loss of hair on scalp, patch के रूप में यह उत्पन्न होता है, छोटे छोटे पैचेस बन जाते हैं। Alopecia totalis, it is loss of all the hair on the scalp, सिरा प्रदेश के संपूर्ण हेयर का लॉस हो जाए तब इसको एलोपेशिया टोटलिस कहा जाता है। Alopecia universalis, it is complete loss of body hair, जब पूरे शरीर के बालों का नाश हो जाए, झड़ जाए, तब उसको एलोपेशिया यूनिवर्सलिस कहा जाता है। अब आइए चिकित्सा पर ध्यान दें। खालित्य, खालित्य की बात चल रही है, इंद्रलुप्त या खालित्य दोनों एक जैसे ही हैं, ट्रीटमेंट भी एक समान है। सबसे पहले इसमें संशोधन कराएं, क्योंकि कहीं ना कहीं मार्गावरोध हो जाता है जिससे बालों का पोषण नहीं हो पाता। तो वमन विरेचन कराने से माइक्रोसेलुलर लेवल पर संशुद्धि हो जाती है। इससे औषधि भी जो हम देंगे वो लाभ करती है। तो पहले वमन और विरेचन करा दें। रक्त मोक्षण इसमें बहुत लाभ करता है। एलोपेशिया के स्थान में रक्त मोक्षण कराएं। अच्छा होगा कि आप जलौका उच्चारण से कराएं, जलौका उच्चारण से रक्त मोक्षण कराएं। आप दो जलौका एक साथ लगा सकते हैं। प्रत्येक दूसरे दिन जलौका का कम से कम पाँच सिटिंग आप जरूर करिए। इससे वहाँ नए बाल उगने की संभावना बढ़ जाती है। इसके अलावा मात्रावस्ती का प्रयोग, मात्रावस्ती अश्वगंधा बलाता, बलातैल से थर्टी एम एल प्रतिदिन भोजन के बाद इक्कीस बस्तियों का कोर्स करें। और इसमें नस्य कर्म, नस्य कर्म बहुत ही उपयोगी है। नस्य कर्म के लिए ब्राह्मी तैल, ब्राह्मी घृत का प्रयोग आप करें। इंद्रिय वर्धक का भी आप इसमें कर सकते हैं। इसमें शोधन नहीं देना है, ब्रह्मण नस्य ही सेवन कराना है और इसकी कोई सीमा नहीं है। आप बीस दिन, इक्कीस दिन, एक माह तक दे सकते हैं, क्योंकि कम मात्रा में स्नेह दिया जाता है, चार बूंद की मात्रा या दो बूंद की मात्रा, तो कोई नुकसान नहीं करता, बल्कि लाभ ही लाभ करता है। तो इस प्रकार से नस्य कर्म कराएं।
और इसमें बहुत आवश्यक पड़े तो सिद्ध बस्ती का भी प्रयोग करें। यवकोल कुलत्थानाम क्वाथा मागधिका मधु ससैंधवा सयष्टावा सिद्ध बस्ती इति स्मृता। ये सिद्ध बस्ती आप मेरी किताब में देख सकते हैं, बनाने का तरीका उसमें बताया गया है। कुछ मैं अपने अनुभूत योग बता रहा हूँ। धतूर पत्र, धतूर पत्र स्वरस का जहाँ पर इंद्रलुप्त हुआ है, बाल झड़ रहे हो, वहाँ पर लगाएं दिन में दो बार। या गुंजा मूल या फल, गुंजा जिसको रत्ती भी बोलते हैं, उपविष की श्रेणी में आता है, तो गुंजा मूल या जो गुंजा फल है उसको बारीक पीस करके पानी से और इसका लेप इंद्रलुप्त में लगाएं। इसके अलावा एक और सरल योग है, करवीर पुष्प या स्वरस, करवीर पुष्प या स्वरस, इनका रस निकाल करके और इफेक्टेड पार्ट में लगाएं। एक और लेप है, छोटी कटेरी का स्वरस ले लें, पंचांग का, और मधु मिला करके लेप लगाएं। इसके अलावा एक और योग है, काशीश, मदन फल, तुत्थ और मरीच। काशीश, मदन फल, तुत्थ और मरीच बराबर मात्रा में, एक मात्रा पाँच पाँच ग्राम ले करके और इसका पानी में अच्छी तरह पीस करके लेप तैयार करें और इसको लगाएं। अब ये मैंने कई योग बताए हैं, एक साथ नहीं लगाना है, एक एक हफ्ते का प्रयोग आप करें तो आप इसमें ज़्यादा अच्छा लाभ प्राप्त कर सकते हैं। सिर में अभ्यंगार्थ तेल का उपयोग जो करना है उसमें एरमरादि तैल या इंद्रलुप्त नाशक तैल, इसमें तिल तैल और नरसार होता है, तिल तैल और नरसार से बनाया जाता है ये ये बड़ा ही उपयोगी है। इसके अलावा ये कुछ ना मिले तो भृंगराज तेल को ही लगाएं, भृंगराज। साथ में ब्रह्मणार्थ सिर को पोषण करने के लिए आमल की रसायन पाँच ग्राम दिन में दो बार, भृंगराज चूर्ण पाँच ग्राम दिन में दो बार, या दोनों को मिला के लें, पाँच ग्राम आमल की रसायन, भृंगराज पाँच ग्राम दिन में दो बार दुग्ध के साथ या च्यवनप्राश के साथ सेवन कराएं। रस औषधियों में सप्तामृत लौह 250 मिलीग्राम, प्रवाल पिष्टी 250 मिलीग्राम, इसको त्रिफला घृत से सेवन कराएं। त्रिफला घृत 10 ग्राम त्रिफला घृत इसमें मिला करके सप्तामृत लौह प्रवाल पिष्टी मिला के दिन में दो बार सेवन कराएं। ये कुछ मैंने अनुभव आपको खालित्य के संदर्भ में बताए। अब आइए पालित्य पर थोड़ा चर्चा कर लेते हैं। पालित्य यानी बाल सफ़ेद हो जाना, ये भी समस्या है। लोगों के 30-35 साल के अंदर ही बाल के सब बाल सफ़ेद हो जाते हैं, कई बार तो बच्चों के बाल सफ़ेद हो जाते हैं।
तो ऐसे व्यक्ति जो क्रोध, चिंता एवं श्रम अत्यधिक करते हैं, उसके कारण उष्णता पैदा होती है और यह उष्णता पित्त दोष से मिलकर शिरः प्रदेश में स्थिर होकर बालों को पका देती है। इससे बाल सफ़ेद हो जाते हैं और इसी को पालित्य कहते हैं। चिकित्सा में इसमें भी संशोधन कराना है। वमन, विरेचन, नस्य, नस्य जैसा मैंने बताया आपको, ब्रह्मण नस्य देना है। ब्राह्मी तैल का ब्राह्मी तैल, इंद्रिय वर्धक तैल, अणुतैल, चार चार बूंद दिन में दो बार लगातार इसका सेवन कराएं। शिरः तर्पण, शिरः तर्पण भी करें। शिरः तर्पण के लिए जो ऑयल है वो भृंगराज या निम्ब तैल का प्रयोग करें। भृंगराज, भृंगराज जो है शिरः तर्पण के लिए श्रेष्ठ रहेगा। शिरः तर्पण में अभ्यंग है, पिचुधारण है, शिरोधारा है, शिरोबस्ती है, जो आपके पास उपलब्ध साधन है उसका प्रयोग करें। नस्य जैसा मैंने बताया, ब्रह्मण स्वरूप के नस्य देना चाहिए। खासतौर से निम्ब तैल का भी नस्य बहुत उपयोगी है। सात दिन निम्ब तैल दें, सात दिन इंद्रियवर्धक, सात दिन अणुतैल का नस्य पेशेंट को दें। सिर में लगाने के लिए भृंगराज तैल, महाभृंगराज तैल और महानील तैल, महानील तैल ये भी बड़ा उपयोगी तैल है अभ्यंग करने के लिए। अब आइए कुछ प्रलेपों के बारे में चर्चा कर लेते हैं। एक प्रलेप जो मेरे को एक किसी संत ने बताया था, इसका प्रयोग आप जरूर करें और उसके लाभ यदि मिलते हैं तो आप सबको भी अवगत कराएं। इसमें लौह भस्म, भृंगराज, त्रिफला, काली मिट्टी को एक माह तक गन्ने के रस में रखकर और फिर बाद में इस पेस्ट को शिरः प्रदेश में लेप करें। इससे पलित रोग, पलित जो रोग है, जो सफ़ेद होने की शिकायत है, वो तुरंत दूर हो जाती है। फिर से मैं बता रहा हूँ आपको, लौह भस्म, भृंगराज, त्रिफला और काली मिर्ची, इनको बराबर बराबर मात्रा में लेकर एक माह तक गन्ने के रस में रखना है। उसके बाद इस लेप को शिरः प्रदेश में लगाइए। ऐसा प्रमाण है कि आप 20 दिन के सेवन से पालित रोग से मुक्त हो जाएंगे।
एक और योग बता रहा हूँ, चरक का है ये, ये भी बड़ा उपयोगी है, ये मैंने किया है। तिल, आंवला, कमल केशर, मधुयष्टि। तिल, आंवला, कमल केशर और मधुयष्टि बराबर बराबर मात्रा में ले लें इनको और मधु के साथ लेप तैयार करें, मधु मिला के लेप तैयार करें और इसका लेप जो है सिरहा प्रदेश में लगाएं। बाल छोटे कर लें या मुंडन कर लें तो और अच्छा, पर बाल छोटे करने पर भी इसका प्रयोग करा जा सकता है। दूसरा एक योग है त्रिफला, नीलपत्र, भृंगराज और लौह भस्म। फिर से मैं रिपीट करता हूँ, त्रिफला, नीलपत्र, भृंगराज, लौह भस्म बराबर बराबर मात्रा में लेकर के भेड़ के मूत्र में पीस के, अगर भेड़ का मूत्र ना मिले तो बकरी का या गोमूत्र के साथ भी इसका प्रयोग कर सकते हैं। अच्छी तरह पीस लें और इसका लेप लगाएं। एक चूर्ण है जो निरंतर आप प्रयोग करें। संशमनार्थ गुड़ुची, आमलकी और भृंगराज, गुड़ुची, आमलकी और भृंगराज बराबर बराबर मात्रा में लेकर के चूर्ण तैयार कर लें कपड़छन, और एक एक चम्मच दिन में दो बार दूध के साथ या ब्राह्मी अवलेह के साथ इसका सेवन करें। सप्तामृत लौह, प्रवाल पिष्टी और योगेंद्र रस। सप्तामृत लौह 250 मिलीग्राम, प्रवाल पिष्टी 250 मिलीग्राम और योगेंद्र रस 60 मिलीग्राम, ये एक मात्रा है। इनको त्रिफला घृत के साथ दिन में दो बार सेवन कराएं। त्रिफला घृत के साथ, त्रिफला भी एक प्रकार से बालों के लिए बड़ा श्रेष्ठ है। दूसरा ये भी ध्यान रखें कि पेट हमेशा साफ रहे, पेट क्लियर होना चाहिए, मोशन क्लियर होना चाहिए। नहीं तो नित्य प्रतिदिन आप रात्रि में एरंड भ्रष्ट हरीत की सबसे बढ़िया है, आधा चम्मच दें और ये कभी नुकसान नहीं करती, एडिक्शन भी पैदा नहीं करती। कदाचित कुपते माता नोदरस्ता हरित की, तो हरड़ आप घृत में भूंज लें, उसका चूर्ण बना लें, आधा चम्मच रात को सेवन करें, इससे पेट साफ रहेगा। और सामान्यतः क्रिया योगो निदानम परिवर्जनम, चिंता, शोक, भय, क्रोध, अन्य चिंताओं से ग्रस्त रहता है व्यक्ति। कहना आसान है कि इसको छोड़ देंगे, लेकिन फिर भी धीरे धीरे आप प्रयास करें कि वो शांति बनाए रहे मन में। अच्छा होगा कि मेडिटेशन, प्राणायाम आदि का भी प्रयोग करें ताकि कुछ मन एकाग्र हो और उससे रोगी को लाभ प्राप्त होगा।
तो इस तरीके से मैंने कुछ अपने अनुभव आपके साथ शेयर किए। आप लोगों से निवेदन है कि इन प्रयोगों को करें और स्थायी रूप से आप दवाओं का निर्माण भी कर सकते हैं और ये सबके लिए लाभकारी होगा। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। आप सबको नमस्कार। कल फिर चार बजे इसी वक्त आपसे मुलाकात होगी। जय Ayurveda.